आज के टाइम पर खराब लाइफस्टाइल और अनहेल्दी इटिंग की वज़ज़ से बहुत सारी प्राब्लम्स हो रहे हैं होती क्यों है क्योंकि समय रहते अगर इसे कंट्रोल कर लिया जाए तो बहुत सी गंभीर बीमारियों का खत्रा जो है वो होने से बच सकता है लेकिन आगे चल कर इससे बहुत सारी प्राब्लम्स हो सकती है तो ऐसे में आज इस वीडियो में आपको डॉक्टर नीरज और मैं मैं मैंदानता गुदुग्राम में लिवर डिजीजेज के डिपार्टमेंट में सीनियर डिरेक्टर हूं क्या आपको पता है कि फैटी लिवर, ब्लड प्रेशर, डायबेटीज, हाई कॉलेस्टरॉल, हार्ट डिजीज, ये सब जो कॉमन डिजीजेज हैं ये आपस म इंटरलिंक्ट हैं, क्या आपको पता है कि 70% लोग जिनको डिवर डियविटीज है या प्लड प्रेशर है, उनको लिवर में फैट आ जाता है, यानि कि लिवर में चर्वी बढ़ जाती है और इस से लिवर डियमेज होने के चांसे होते हैं, फैटी लिवर जिनको होता है उ वो हार्ट डिजीज जादा करती है और इसलिए हमें फैटी लिवर, डायबेटीज, ब्लड प्रेशर, हार्ट डिजीज इन सब को एक सिंड्रोम की तरह देखना चाहिए और इसको हम मेटाबॉलिक सिंड्रोम कहते हैं और इसका इलाज भी एक कॉमन इलाज है आप जानके हैला अना ओर को पॉपुलेशन है हमारी तो शयीट पकाचासवड लोगों को फैटी लिवर और इनमे से दस साल में 15 साल में करोड़ों को ये थैटी लिवर advanced liver disease होता है और इसमें liver fail भी हो सकता है तो ये heart disease भी करता है और liver को भी fail करता है हमने देखा है कि पिछले कुछ सालों में या पिछले दशक में fatty liver बहुत ज़्यादा prevalent हो गया है हम OPD में देखते हैं कि हर तीसरा चौथा पेशन्ट जो हमारे पास आता है लोग exercise कम कर रहे हैं sedentary lifestyle जादा जी रहे हैं कार में travel कर रहे हैं paddle कम चलते हैं exercise कम करते हैं so that's the number one reason number two है हमारा खान पान ये हम देख रहे हैं खासकर यंग्स्टर्स में मोटापा बहुत बढ़ रहे हैं लोग junk food का रहे हैं pizza burger खा रहे हैं high protein, nutritious, balanced diet का concept एकदम खतम होता जा रहा है so ये major कारण है lifestyle change alcohol जादा लेना junk food खाना unhealthy food खाना और exercise ना करना ये प्रमुख कारण है जिसकी वज़े से fatty liver इतना जादा आजकल general population में हो गया है तो जैसा कि आपको डॉक्टर नीरज जी भी बताया कि खराब lifestyle की वज़े से exercise न करने की वज़े से unhealthy खान पान की वज़े से और शराब का सेवन करने से fatty liver की problem बढ़ ही है और fatty liver सिर्फ एक अकेली problem नहीं है इससे और भी problems होने लगती है especially hearts related बिमारिया fatty liver के कोई symptoms नहीं होता है तो अकसर क्या होता है कि patient किसी current से ultrasound कलाता है और तब पता लगता है कि liver में fat है fatty liver is a silent disease unless ये बहुत advanced हो जाती है तो fatty liver के कोई symptoms नहीं होता है कोई दर्द नहीं होता है कोई और symptoms नहीं होता है वैसे तो डॉक्टर नीरज ने आपको बताया कि fatty liver एक silent disease है इसके कुछ खास symptoms दिखाई नहीं देते है लेकिन विट टाइम कुछ symptoms आपको दिखाई देने लग सकते है जैसे कि पेट के उपरी हिस्से में आपको अगर दर्द रह रहा है तो आपका वजन अचानक से कम हो जा रहा है तो थकान या कमजोरी फील हो रही है तो इसका इलाज जो में स्टे इलाज का है जैसा मैंने बताया इस लाइश्टाइल मॉडिफिकेशन अच्छा खाना एक्सराइज मेंटेनिंग यूर वेट अगर मोटापा है तो उसको वेट को कम करना अब कुछ नई दवाईयां भी आ गई है जो फैटी लिवर को ठीक करती है जो लिवर डैमेज होने लगता है उसको भी वो डिवर्स करती है बट मैं फिर से यही दवादाना चाहूंगा कि ये दवाईयों का लिमिटेड रोल है ये कुछ टाइम तक काम करती है लॉंग टर्म सोलूशन एक ही है वेट लॉस अच्छा खाना और एक हल्दी लाइफस्टाइल जीना तो देखिए छोटी छोटी चीज़े हैं जोसे अगर हम अभी से सुधारना शुरू कर देते हैं तो फैटी लिवर की प्रॉब्लम बहुत हता कम हो जाती है सबसे पहले अपने लाइफस्टाइल को सही करिए अपने खाने पीने की आदतों को सही करिए अपनी डाइट में फल को, सबजीों को शामिल करिए बाहर का खाना, तला भुना खाना इन सभी को अवोईट करिए हर दिन आदे घंटे की exercise भी बहुत ज़ादा जरूरी है साथ ही आपको पानी पीना जरूरी है क्योंकि अगर आप दिन में 8-10 ग्लास पानी पीते हैं तो इससे आपके शेरीन में जतने भी toxins हैं वो सम निकल जाएंगे तो अगर आपको भी fatty liver की problem से बचना है तो इन आदतों को अभी सही अपने daily routine में शामिल करना शुरू कर देजे I hope आपको ये वीडियो informative लगी होगी ऐसे और वीडियो के लिए हमारे चैनल NBT Life को सब्स्क्राइब करना न भूले